दोस्तों, आज की video me main आपको shani grah ke upay बताने वाला हूं। तो दोस्तों, जैसी मर्जी आपकी कुंडली में शनि बैठा है, चाहे उच्च राशि में बैठा है, नीच राशि में बैठा है, छठे आठवें बारहवें घर में बैठा है, मार्ग है, साढ़े सती चल रही है, डेया चल रही है, महादशा चल रही है, कुछ भी अगर आपको कोई समझ नहीं आ रही तो आपको सबसे जो बेस्ट उपाय यही है कि आप ओनली वन shani grah का मंत्र जाप करें। दोस्तों, ये सबसे बेस्ट उपाय है। मैं सभी जातकों को यही कहता हूँ कि किसी भी ग्रह को प्रसन्न करने का जो सबसे बेस्ट सटीक उपाय यही है कि आप उस ग्रह का मंत्र जाप करें। तो अगर आपको shani grah की वजह से कोई परेशानियां दिक्कत आ रही हैं तो आप shani grah का मंत्र जाप करें, या फिर आप shani grah का कोई भी पाठ कर सकते हैं, या फिर वो शनि चालीसा हो, शनि कवच का पाठ कर सकते हैं, शनि स्रोत का पाठ कर सकते हैं। तो अगर शनि का मंत्र जाप करना है तो वो ओम शम शनैश्चराय नमः है। इस मंत्र को दोस्तों आपने सिद्ध भी कर सकते हो। सिद्ध मतलब अगर आप इसे तेईस हजार बार जाप कर लेते हो तो ये संख्या कंप्लीट होने के बाद ये मंत्र सिद्ध हो जाएगा। लेकिन अगर दोस्तों आपके ऊपर साढ़े सती चल रही है, महादशा चल रही है, डेया चल रही है, अंतर्दशा चल रही है, तब तो आप इसका मंत्र जाप निरंतर करते रहें जब तक इसकी ये दशा दशा आपके ऊपर। तो दोस्तों दूसरा आपने बेस्ट उपाय है कि आप शनि के मंदिर जाते रहें। हर बार हर शनिवार के दिन शनि मंदिर जरूर जाएं। तीसरा, आप शनिवार का व्रत रखें, कथा करें, आरती करें। ये दोस्तों तीनों उपाय सबसे बेस्ट हैं। आप बाकी उपाय चाहे ना करो, लेकिन ये अगर तीनों में से एक भी उपाय कर लेते हो, खाली मंत्र जाप भी कर लेते हो, तब भी आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। चौथा उपाय आप कर सकते हो कि आप हनुमान जी का कोई भी एक पाठ कर सकते हो, चाहे वो हनुमान चालीसा हो, बजरंग बाण हो, क्योंकि दोस्तों हनुमान जी को भी ये वरदान प्राप्त है कि जो कोई भक्त हनुमान जी की पूजा उपासना करेगा उसे शनि द्वारा कष्ट नहीं मिलेगा। तो आप हनुमान जी का कोई भी पाठ कर सकते हो। तो दोस्तों उसके बाद बात करते हैं कि आपने अगर shani grah का बल यानी कि उसकी अगर डिग्री बढ़ानी है तो आप कौन से उपाय करें, अगर आपको आपने उसका बल कम करना है तो आप कौन से उपाय करें। दोस्तों इसको इस video के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि बल मतलब जो डिग्री होती है वो हमें आ, मतलब अगर कोई ग्रह आपका जीरो डिग्री का बैठा है, एक डिग्री का बैठा है, दो डिग्री का बैठा है, तो वो कितने परसेंट फल देता है, दस डिग्री का, बारह डिग्री का ग्रह कितने परसेंट फल देता है, या फिर सताईस अट्ठाईस डिग्री का ग्रह कितने परसेंट फल देता है, वो आपको इस video के मैं लास्ट में बताऊंगा। दोस्तों अगर आपको कोई मेरी बात समझ नहीं आती तो आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हो, या फिर अगर आपने कुंडली दिखानी है तब भी आप मुझे व्हाट्सएप करके पूछ सकते हो। तो बात करते हैं कि अगर आपने shani dev का बल बढ़ाना है तो आपने कौन से उपाय करने हैं। बल मतलब मान लो आपकी कुंडली में दोस्तों बल आप तभी बढ़ाएं जब आपकी कुंडली में shani grah योग कारक अवस्था में हो, यानी कि अगर वो आप उच्च राशि में बैठा है, मित्र राशि में बैठा है, केंद्र त्रिकोण में बैठा है, अपने घर में बैठा है और उसकी डिग्री है जीरो, एक डिग्री, दो डिग्री है, या फिर सताईस अट्ठाईस उनतीस डिग्री है, या फिर वो अस्त होकर बैठा है, तो आप उसका बल बढ़ाएं।
तो बल बढ़ाने का सबसे जो बेस्ट उपाय वो है आप shani grah का रत्न नीलम धारण करें। तो दोस्तों नीलम कितने रत्ती का धारण करना है ये भी आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों ये बल बढ़ाने का सबसे बेस्ट उपाय है। दूसरा, आप काले कपड़े अधिक पहने। और तीसरे नंबर पे आप जो shani grah की वस्तुएं हैं उनका अधिक इस्तेमाल करें अपने खाने पीने में, जैसे कि जैसे कि काला नमक हो गया, जामुन, तिल हो गए, सरसों, पालक, सेब, अमरूद, सेका हुआ अमरूद होता है जो, बादाम हो गया, अखरोट, पीपल के कोपले, सोयाबीन, काले अंगूर हो गए, छोटे बैंगन हो गए, चुकंदर हो गया। तो इसके अलावा तिल तेल में पक्का अन्न खाएं। तो तो आगे बात करते हैं कि आप चौथे नंबर पे आप सरसों के तेल से अपने शरीर की मालिश करें। और पांचवें नंबर पे दोस्तों आप अपने कर्म अच्छे रखें, यानी कि आप गरीब, लंगड़े, अपाहिज, बेसहारा, अनाथ, जरूरतमंद, दीन दुखियों की किसी न किसी प्रकार से उनकी मदद जरूर करें। ये दोस्तों दोनों तरफ तरफ के उपाय हैं। अगर बल कम भी करना है या बढ़ाना है तो ये आपको हमेशा बेनिफिट ही देंगे। छठे नंबर पे आप अपने कर्म अच्छे रखें, बेईमानी, धोखा, झूठ, निंदा, आलोचना, शराब, जुआ, मांस, इन सबसे दूर दूरी बनाई रखें। तो इसके अलावा इसके अलावा दोस्तों आप जो छोटी जाति के लोग होते हैं उनकी किसी न किसी प्रकार से मदद करें। इसके अलावा आलस से बचें, दिन में सोना बंद करें, ध्यान लगाएं। इसके अलावा आप भैंस, कौवे, कुत्ते या काली गाय को भोजन दें। पशु प्रेमी बने, दीन दुखियों की मदद करें, पीपल ना कटवाएं, कुछ समय पीपल के नीचे अवश्य बैठें। आध्यात्मिक बने, घर में कबाड़ इकट्ठा ना होने दें, जन सेवा करें, जुआ, शराब, मांस से दूरी बनाई रखें, झूठ ना बोलें, माता की सेवा करें, राष्ट्रभक्त बने, शॉर्टकट के चक्कर में ना रहें। तो दोस्तों ये थे बल बढ़ाने के लिए उपाय। इसमें से अगर आप कोई भी उपाय भी नहीं करना चाहते तो आप खाली रतन पहन सकते हैं। रतन पहनने से shani grah का बल यानी कि इसकी डिग्री बढ़ जाएगी। जो डिग्री डिग्री इसकी जीरो है वो चली जाएगी पंद्रह डिग्री। तो अब बात करते हैं कि अगर आपने शनि का बल कम करना है, यानी कि इसकी अगर डिग्री है पंद्रह तो आपने इसे करना है जीरो डिग्री के ऊपर, तो वो कौन से उपाय करें। तो दोस्तों इसके लिए आप अगर कोई भी उपाय करने हैं तो आप शनिवार का दिन चुनें, शनि का दान करें। जैसे कि आप शनिवार के दिन सूर्यास्त के समय आप काली चींटियों को काले तिल डाल सकते हैं, कौवे को या फिर काले कुत्ते को सरसों का तेल चुपड़कर रोटी खिलाएं, काली गाय को भोजन खिलाएं, पीपल को जल दें। इसके अलावा इसके अलावा दोस्तों आप काले वस्त्रों का प्रयोग कम करें, नीले वस्त्रों का प्रयोग कम करें, लोहा व चमड़ा अधिक प्रयोग में ना करें। तो तो आपको ये चार्ट के माध्यम से पता चल जाएगा कि कोई भी ग्रह कितनी डिग्री में कितने परसेंट फल देता है। पहले तो दोस्तों कोई भी ग्रह जो होता है वो जीरो डिग्री से लेके तीस डिग्री तक होता है, यानी कि एक दो तीन, यानी कि जीरो से लेके तीस डिग्री तक होता है। जो भी ग्रह जीरो डिग्री का होगा कुंडली में, अगर जीरो डिग्री का बैठा है या फिर तीस डिग्री का बैठा है तो वो मृत अवस्था में होता है, यानी कि वो कोई भी अगर अच्छे फल देगा तब भी बिल्कुल कम मात्रा में देगा, चाहे खराब फल जैसी जैसी मर्जी फल देगा, चाहे अच्छे चाहे बुरे, बिल्कुल कम मात्रा में देगा, यानी कि वो जीरो से पाँच परसेंट तक फल देगा। ऐसी अगर कोई कुंडली में ग्रह एक डिग्री, दो डिग्री या तीन डिग्री का बैठा है तो उसे हम कहते हैं बाल अवस्था, यानी कि वो बच्चा ग्रह होता है, तो वो भी उसके भी फलों में कमी आती है, यानी कि वो बीस परसेंट से लेके तीस परसेंट तक फल देता है, चाहे अच्छे दे चाहे बुरे दे। ऐसी अगर कोई ग्रह सताईस डिग्री, अट्ठाईस डिग्री या उनतीस डिग्री का बैठा है कुंडली में, तो उसे हम कहेंगे वो वृद्ध अवस्था में बैठा है, यानी कि बुजुर्ग अवस्था में बैठा है। उसके भी चाहे अच्छे फल है चाहे बुरे फल है, उनके उनमें कमी आ जाएगी, जैसे कि उन बीस परसेंट से लेके वो भी तीस परसेंट तक फल देगा। अगर कोई कुंडली में चार डिग्री से लेके नौ डिग्री तक ग्रह बैठा है तो वो तीस परसेंट से लेके साठ परसेंट तक अपने फल देता है। अगर कोई ग्रह इक्कीस डिग्री से लेके छब्बीस डिग्री तक बैठा है तो वो वो भी तीस डिग्री तीस परसेंट से लेके साठ परसेंट तक फल देगा। ऐसी अगर कोई कुंडली में ग्रह दस डिग्री से लेके बीस डिग्री के अंदर अंदर बैठा है, यानी कि उसकी डिग्री दस है, ग्यारह, बारह से लेके बीस डिग्री तक है, तो वो पूरा युवा अवस्था में होता है, यानी कि उसके जो फल होंगे वो सात सत्तर परसेंट से लेके सौ परसेंट तक होंगे। बल्कि जो कोई भी ग्रह अगर बारह डिग्री से लेके अठारह डिग्री तक बैठा है, यानी कि उसकी डिग्री अगर बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह या फिर अठारह है, तो वो पूरा बलवान होता है, वो सौ परसेंट फल देता है। ऐसे दोस्तों अगर कोई कुंडली में ग्रह अस्त अवस्था में बैठा है तो वो बलविहीन अवस्था में होता है, उसकी डिग्री बिल्कुल कम हो जाती है, वो भी आपके जो भी अच्छे फल देगा चाहे बुरे देगा, वो भी सिर्फ जीरो से पाँच परसेंट तक फल दे पाएगा। तो दोस्तों इस चार्ट के माध्यम से आपको पता चल जाएगा, पता चल चुका है कि कोई भी ग्रह कितने परसेंट आपको फल देगा। अगर कोई ग्रह दस डिग्री से लेकर बीस डिग्री का बैठे तो वो पूरा बलवान होता है। तो अगर कुंडली का कोई मार्क ग्रह जीरो डिग्री या दो डिग्री का बैठा है, अठाईस, उनतीस, तीस, तीस डिग्री का बैठे तो बहुत ही अच्छी बात है। लेकिन अगर कोई योग कारक ग्रह कुंडली में कम डिग्री का बैठे तो आप उसकी डिग्री बढ़ाएं। तो डिग्री कैसे बढ़ानी है, तो दोस्तों, अगर आपने किसी ग्रह की डिग्री बढ़ानी, मान लो राहु बैठा आपका ग्यारह डिग्री का, तो वहां पे अगर वो नीच राशि शत्रु शत्रु राशि कुंडली का मार्क है तो वहां पे हम उसकी डिग्री करेंगे माइनस। माइनस करने के लिए हम उसका करेंगे दान। दान के माध्यम से उसकी जो ग्यारह डिग्री है वो चली जाएगी जीरो के ऊपर, यानी कि वो आपको जो भी खराब फल देगा वो बिल्कुल कम मात्रा में दे पाएगा। जैसे कि मैंने पहले बता चुका, जीरो डिग्री वाला ग्रह या तीस डिग्री वाला सिर्फ पाँच परसेंट तक ही फल देता है। तो अगर राहु आपको खराब फल देगा बिल्कुल कम मात्रा में देगा। ऐसी अगर कोई ग्रह आपका मान लो बुध ग्रह अस्त बैठा है, क्योंकि क्योंकि बुध ज़्यादातर अस्त बैठता है कुंडली में, तो बुध अगर मान लो एक डिग्री का बैठा है लेकिन बैठा है योग कारक, कुंडली का योग कारक अच्छे घर में बैठा है, उच्च राशि में बैठा है, मित्र राशि में बैठा है, तो यहाँ पे आपने उसका दान नहीं करना, बल्कि उसकी जो डिग्री है वो बढ़ानी है, उसे प्लस करना है। डिग्री बढ़ाने के लिए प्लस करके उसकी हम डिग्री करेंगे पंद्रह, तो उसके लिए हम उसका रत्न दान करते हैं। तो दोस्तों।